काल को बांधकर जब krrish और लिटिल krrish बाहर जाते हैं तो वहाँ का नज़ारा और भी ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि आसमान का रंग बदल चुका है, हर जगह Aliens ka Dhamaka हो रहा है। गैलेक्सी से आए एलियन के बहुत सारे वेरिएंट्स थे जो हर जगह फैले हुए थे और तभी उन्हें काया मिलती है जो krrish को बताती है, krrish ये गैलेक्सी के Victor प्लैनेट से आई है और उनका लीडर Victor एक ऐसे हमले की तैयारी में लगा है जिससे वो एक ही झटके में पूरी पृथ्वी को तबाह कर देगा और वो उस तरफ है। और ये सुनते ही वो तीनों ही वहाँ जाते हैं और बीच में देखते हैं कि काफ़ी सारे लोग फंसे हुए हैं। तब krrish कहता है, सबसे पहले हमें इन सभी लोगों को बचाना होगा। तब लिटिल कृष्णा कहता है, इसे बचाने के लिए हमें इन्हें यहाँ से दूर किसी सेफ प्लेस पर ले जाना होगा। और तब काया उनसे पूछती है, लेकिन हम इन्हें लेकर कहाँ जाएंगे? और तभी वहाँ पुलिस और मिलिट्री आ जाती है जो krrish से कहती है, हम एक बार फिर दुनिया को बचाने में krrish की मदद करेंगे। और फिर पुलिस चीफ कहते हैं, अगर सबको किसी एक जगह रखना है ना तो उसके लिए क्रिकेट स्टेडियम सही रहेगा, हम बहुत सारे लोगों को खो चुके हैं और अब इन्हें और नहीं खो सकते। तब krrish ये सुनकर कहता है, लेकिन ऑफिसर आप इन Aliens का मुकाबला कैसे करेंगे, इनके पास तो काफ़ी पावर्स हैं। तब लिटिल krrish को एक आइडिया देता है और बताता है कि वो लड़ सकते हैं पापा, मैंने एक बार लिटिल सॉइल पार्टिकल्स बनाए थे जो ज़ोंबी को भी मार सकते हैं और ये Aliens भी ज़ोंबीज की तरह लोगों का माइंड खा रहे हैं, तो अगर उन पार्टिकल से हम इन पर हमला करेंगे तो वो वहीं ख़त्म हो जाएंगे। और फिर वो अपने सूट से एक बिन निकालता है और चीफ से कहता है, पुलिस अंकल इसमें वो पार्टिकल्स हैं, आप इन्हें अपनी गोलियों में लगाकर गन में इंसर्ट कीजिए और इन Aliens को मारिए, लेकिन ये इतने ही हैं और इन्हें संभाल कर इस्तेमाल कीजिए। और तब चीफ अपनी गोलियों में उन पार्टिकल्स को ऐड करते हैं और पीछे से आ रहे Aliens पर वार करते हैं और उसके दिमाग पर गोली मार देते हैं और गोली लगते ही वो एलियन वहीं खत्म हो जाता है। और चीफ बोलते हैं, let's kill some aliens today. और फिर वो और बाकी के ऑफिसर्स लोगों को स्टेडियम की तरफ ले जाते हैं। तब फिर krrish लिटिल krrish से कहता है, कमाल कर दिया तुमने तो जूनियर। और लिटिल krrish अपने पापा से कहता है, तारीफ बाद में पापा, पहले कुछ और Aliens को मारो। और फिर krrish कहता है, तुम और काया लोगों को सही सलामत पहुंचाओ और मैं उस विक्ट्री को देखता हूं। और फिर वो जल्द ही जाता है और तब तक लिटिल krrish और काया दोनों ही अपने सुपर पावर से लोगों को बचाते हैं और पुलिस ऑफिसर्स भी एलियन से लड़ते हुए सभी को स्टेडियम की तरफ ले जा रहे हैं। और इसी के चलते ऐसा लग रहा है मानो एक ऐसी जंग छिड़ी हो जिसमें ह्यूमंस और सुपर हीरोज मिलकर Aliens से लड़ रहे हैं। वहीं बात करें krrish की, तो krrish Victor के पास जाता है जो अपने हमले की तैयारी कर रहा है और krrish को देखते ही उस पर हमला कर देते हैं। तो क्या krrish रोक पाएंगे Victor को? तो दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना।